नमस्कार मित्रों, मैं पंडित akhilshukla यूट्यूब के माध्यम से आपको कुछ विशेष चीज़ें बता दूं। आज बहुत लोग पूछते रहते हैं, मुझे फिर फ़ोन उठा नहीं पा रहा हूं आजकल मैं, क्योंकि गणेश जी का समय चल रहा है। गणेश जी के बाद फिर ये मेरे पितरों का समय आ जाएगा, उसमें पूजा पाठ होगी, फिर दुर्गा जी का समय आ जाएगा, तो मुझे बहुत सारी चीज़ों को सिद्ध करना पड़ता है। इसलिए आप सबसे पहले तो निवेदन है कि केवल मुझे व्हाट्सएप ही करें। इन दिनों मैं फ़ोन बिल्कुल नहीं उठाऊंगा ये एक डेढ़ माह, क्योंकि मेरी बहुत ज़्यादा व्यस्तता है। कुछ महाराजों से भी संबंध है, वहाँ भी जाना, बहुत सारे कुछ, क्योंकि ये समय जो निकल गया फिर लौट के साल भर आता नहीं। इसलिए इस समय में मुझे कुछ अपनी जो छोटी-मोटी तांत्रिक चीज़ें हैं उनको सिद्ध करना पड़ता है, ताकत देना पड़ता है। इस बीच-बीच में भी कुछ अच्छे योग भी हैं, तो उस समय मुझे ये सब, जैसे गोरक्षनाथ यंत्र है, गुटकाएँ हैं या और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको मुझे करना पड़ता है। तो ये आपसे इसलिए निवेदन है। ये देखिए, काले अंकोल का तेल है, ये देख लो पहले आप। ये, ये सूर्यतापन विधि से निकला हुआ बेहतरीन काले अंकोल का तेल है ये। इसका स्वर्ण आभा देखिए, इस तरह दिखना चाहिए ये। देखो आप कांच में, ये, ये इसी से मैंने आपको वो बताई थी, वो जो पकाई थी वो भी ऐसी हो गई थी। ये देखिए, दिव्य चीज़ है ये मित्रों। इसको दो दो बूंद अगर खाते रहें तो हम मालकांगनी कल्प या अमृत कल्प में थोड़ा बहुत मिलाते हैं इसको। ये है फिटकरी का तेल, लाल फिटकरी का तेल, इसकी ज़रूरत पड़ेगी अभी। ये लाल फिटकरी से बनाया हुआ मेरा तेल है, ये देख लीजिए। अब यहाँ पे दो तरह की गंधक रखी हुई है। ये अम्लसार गंधक है, सुमात्रा जावा में से आती है अपने भारत में ये। वहाँ बहुत बड़े-बड़े विस्फोट होते हैं जो ज्वालामुखी में, उससे बनती है ये। और ये जो है लाल गंधक है, ये बहुत वजनदार होती है। देखिए दोनों के वजन में ज़मीन आसमान का अंतर है। इसमें भी पारा होता है और इसमें भी जो चमक दिख रही है वो हल्की सी पारे की होती है। इसमें कम होती है, इसमें ज़्यादा होती है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा विस्फोटक होता है। ये है लाल गंधक। आप इसके दर्शन कर लो। लोग बाग बोलते हैं मैं ट्रक से भेज दूँ, ट्रक भर भेज दूंगा, आपको नहीं भेज पाओगे मित्रों, हमको बरसों से नहीं मिल रही। ये तो हमारे पूर्वज जो रख गए हैं उसी से हम काम चलाते हैं, या जो उनके पुराने परिचित हैं, जिनके पुराने जो लोग अब नहीं रहे, उनके घर परिवार के बच्चे हैं, उनके पास चीज़ें पड़ी हैं, उनसे ले लेते हैं। इस प्रकार से ये है लाल गंधक। ये अतिशय दिव्य होती है मित्रों। पहली बात, लाल गंधक क्या होती है समझ लो। लाल गंधक होती है पार्वती जी का रज।
इस लाल गंधक में जैसा आप जानते हैं, माँ के जो एमसी पीरियड होता है, एक लाल रंग का जो रज निकलता है, खून जिसको बोलते हैं, उसमें बहुत ताकत होती है मित्रों। उसी से नौ नौ माह तक आपका गर्भ में आप पलते हो। अपनी माँ आपके खून से आपको सींच के बड़ा करती है। खून सींचती है वो हर माह, और बेचारी कमज़ोर होती जाती है। नौ माह तक अपने खून से आपको सींच के बड़ा करती है, इसलिए माँ की महिमा इस संसार में सबसे बड़ी है। माताओं बहनों का आदर सम्मान करना चाहिए। आजकल जो माँ बाप को घर से बाहर निकाल देते हैं, माता को मैं देख रहा हूँ यूट्यूब पे, वो कभी भी सुख नहीं पा सकते। जो जिस माँ जगत जननी ने आपको खून से सींचा है, उसका ही आप अपमान करते हो तो बड़ा दुख की बात है ये। ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। तो ये माता भगवती का रज है, मिलता ही नहीं है, अतिशय दुर्लभ है ये, बहुत भारी होता है। झूठी झूठ झपट हर कुछ दे रहे हैं आजकल लोग। इस तरह से डिगले में आएगा ये, बहुत भारी आएगा ये, सिंदूर के जैसा भारी रहेगा ये। तो उस रज में इतनी ताकत होती है, उसी से प्रस्ति पूरी सृष्टि का निर्माण हुआ। आप देखते हो ना माँ कामाख्या में जो एमसी पीरियड एक माह का उनका होता है, इसलिए माँ की महिमा सबसे ज़्यादा है। माँ ही जगत जननी है, पूरे जगत को जनने वाली माँ है, और इसी रज से पालती है आपको वो। इसीलिए <clears throat> कभी भी माताओं बहनाओं को जो पुराने समय में एमसी का कपड़े को जला दिया जाता था, उससे बहुत बड़े बड़े तांत्रिक प्रयोग भी होते हैं मित्रों। आज मैं सभी माताओं बहनों को करबद्ध निवेदन करूंगा, उस कपड़े को कभी भी फेंकिए मत। अगर उस कपड़े को किसी गाय ने खा लिया तो वो महिला ज़िंदगी भर संताप और दुख से पीड़ित रहेगी, ये बिल्कुल सत्य है। उसको जला दीजिए। वही सबसे जो पुराता पुरातन सिस्टम था, बहुत अच्छा था, और उस कपड़े से बहुत बड़े बड़े तांत्रिक प्रयोग भी होते हैं। आपने देखा होगा कामाख्या देवी का जो एक टुकड़ा मिलता है वो इसीलिए मिलता है, उससे बहुत सारी सिद्धियां होती है। तो उस कपड़े को कभी भी घूड़े पे नहीं फेंकना चाहिए, उसको जला देना चाहिए। ये सबसे मेरा माताओं बहनों से निवेदन है। अब इस लाल गंधक को जब अंकोल के तेल में पका दिया मैंने तो इस तरह से हो गई है। ये मेरा हाथ पैर काले आले दिख रहे होंगे आपको, ये उसी में लगा रहता हूँ तो ऐसे हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं। मुंह काला नहीं होना चाहिए, हाथ काले से कोई दिक्कत नहीं। ये देखिए, ये इस तरह से पक के, ये पकी हुई है अंकोल में, ये पास से देख लो ऐसी हो जाएगी। और पास से मैं ये दोनों गंधक भी दिखा दूँ आपको, ताकि आप देख रहे हैं लोग बेवकूफ़ खूब बना रहे हैं मित्रों। इस समय मेरे से कई लोग कहते हैं ट्रक भर भेज दूँ। अरे भैया एक किलो नहीं मिल रही, ट्रक भर कहाँ से भेज दोगे? लाल कशिश भेज देते हैं लाल गंधक के नाम से। यही धोखाधड़ी है। बहुत सारे लोग धोखाधड़ी में विश्वास करते हैं और बेवकूफ़ बनाते हैं। यूट्यूब पे भी बहुत सारे हैं जो बड़ी बड़ी ज्ञान की बात करेंगे और धोखा देते हैं। जो सत्य है वो बताएंगे नहीं, करते कभी कुछ नहीं बताएंगे। किताब कापी की बात करते हैं, ऐसा नहीं होता मित्रों। बड़ी मेहनत का काम है। साधु संत बूंद बूंद करके आपको रस पिलाता है। जब कृपा हो गई दे देगा, नहीं कृपा हुई तो भगा देगा। फिर इस सौ सौ एम एल फिटकड़ी के रस में पचास एम एल मैंने ये पचास ग्राम ये वाली गंधक, पहले इसको अंकोल के तेल में पकाई, ऐसी हो गई। अब इस पचास ग्राम को मैंने, ये देखिए हार्ड प्लेट है ये मेरी, हार्ड प्लेट पे गरम है ये, थोड़ा मैं कपड़ा पकड़ लूँ। मैं, मैंने इसको फिटकड़ी के तेल में पका लिया, ये देखिए, ये ये बन गया लाल गंधक का तेल। ये देखो आप इसकी आभा देखो, आभा देखो मित्रों, ये बहुत गर्म है भैया, डर लगता है एक बार हाथ जल गया, एक बार पाँव जल गया तो थोड़ा डरता हूँ, बुढ़ापे में कहीं कुछ हो गया तो फिर सेवा कौन करेगा। ये देखो आप बनाते हैं, मेरे मित्र लोग बहुत सारे रसाचार बनाते हैं, पर वो उसका आभा मंडल और इसका आभा मंडल में फ़र्क है, क्योंकि ये लाल गंधक से बना हुआ तेल है, बहुत भारी विस्फोटक होता है ये। तो ये लाल गंधक का तेल है, ये यहाँ मैंने बना लिया है, ये देखिए स्वर्णिम आभा है। ये मित्रों बड़े काम का तेल है, ये हम तो इसको चर्म रोग में काम लेते हैं। चर्म रोग में क्या होता है कि इसको सफ़ेद दाग पे लगाने से सफ़ेद दाग चला जाता है। इसको खिला, दवाई एक औषधि वो खिलाते भी हैं, इस तेल को लगाते हैं। इस तेल के बड़े उपयोग हैं मित्रों, कीमियागर लोग सब समझते हैं, सब जानते हैं मेरे भाई बंधु। इसमें पारद गुटका भी बहुत अच्छी पकती है, भरकिया भी पकती है, दाल चिकना भी पकता है, संख्या भी पकता है, जो भी चाहें आप इससे कर सकते हैं। आगे का समझदार लोग हैं वो सब समझते हैं इशारा मेरा। बहुत सारे प्रयोग करके बहुत सारा लाभ आप उठा सकते हैं, बशर्ते गंधक लाल हो, अंकोल के तेल में पकी हो, तो फिर इसका लाभ जो मिलेगा वो एक बार और देख लो आप। इस तरह से स्वर्णिम आभा से ये मंडित है, ये देखिए लाल नहीं है, ये स्वर्णिम आभा से मंडित है ये। ये देखिए इसमें अगर अच्छा भूखा पारा हो, बढ़िया शुद्ध सौ परसेंट तो होता नहीं पारा, आज के ज़माने में कितने ही शुद्ध करो अस्सी परसेंट से ऊपर होता नहीं पारा, बड़ा मुश्किल काम हो गया है। उस पारे को बिल्कुल सौ परसेंट भूखा करके साफ करके उसमें अगर ये एक एक बूंद डाला जाए तो रंग पीला हो जाता है। फिर जमाने की प्रक्रिया मैं नहीं जानता मित्रों, जमाने वाले हमारे मित्र बहुत सारे हैं, बहुत सारे अच्छे आयुर्वेदाचार्य भी, बहुत अच्छे रसायनाचार्य भी हैं जो आजकल अच्छे वीडियो डाल रहे हैं। एक, एक महाराष्ट्र के एक यंग लड़के हैं वो भी अच्छे हैं, एक हमारे मुस्लिम भाई हैं वो भी बढ़िया हैं, एक पंजाबी भाई हैं वो भी बढ़िया है, अच्छी ज्ञानवर्धक चीज़ देते हैं। परंतु ये सब चीज़ें मेहनत मांगती है मित्रों, जो वो बोलते हैं ना वो सही बोलते हैं। मेहनत, लगन और धैर्य और भगवान का आशीर्वाद, ये चारों चीज़ें जब तक आपके साथ नहीं मिलेंगी आपको सफलता नहीं मिल सकती। और आपकी नीयत, अगर आपकी नीयत सोना चांदी बना के करोड़पति बनने की है तो आपको कभी सफलता नहीं मिल सकती। आपने देखा होगा बड़े बड़े साधु संत बनाते हैं और बड़े बड़े मंदिर बना देते हैं, खुद उपयोग नहीं करते। तो नमस्कार मित्रों, मेरा आज ये छोटा सा प्रयास था जो मैंने आपको बता दिया। ये उबल रही है, ये बन रही है, जो भी है मेरे पास छोटा मोटा ज्ञान मैं आपको सब प्रैक्टिकल बता दूंगा ताकि आप उसका उपयोग करें और लाभ उठाएं। नमस्कार मित्रों, जय महाकाल।